हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाएंगे बिल्कुल नए तरीके की टेस्टी मज़ेदार मिठाई। और इस मिठाई को भी बनाना बहुत आसान है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो आप इस मिठाई को कभी भी बना करके खा सकते हैं। जब आपको कुछ मीठा खाने का मन हो तब आप इस मिठाई को बना के खा सकते हैं, या फिर आप इसे व्रत में भी बना के खाइए, या फिर कोई भी आप इसे त्यौहार में भी इसे बना के इंजॉय कर सकते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। चलिए फ्रेंड, बनाना शुरू करते हैं। तो इस मिठाई को बनाने के लिए यहाँ पर आपको लेना आधा कप चीनी और यहाँ पर मैंने 5 से 6 काजू ले लिए। ये देखिए, सिंपल चीज़ों के साथ मैं इस मिठाई को बना के तैयार करूँगी, जिसे हर कोई इस मिठाई को अपने घर पे बना सकता है। तो इसके लिए यहाँ पर ग्राइंडिंग जार लीजिएगा, आधा कप यहाँ पर चीनी डालना और ये 5 से 6 काजू डाल दीजिएगा और इसे बढ़िया सा ग्राइंड कर लेना है आपको। और ये देखिए, इस तरीके से मैंने ग्राइंड करके इसका एकदम फाइन सा हमने इसका पाउडर बना के तैयार कर लिया। ये देखिए कुछ इस तरीके से, तो ये बिल्कुल रेडी है। तो चलिए अब हम गैस की तरफ चलते इसे बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पर गैस पे हमने कढ़ाई रखी है, इसमें डाल देंगे 1 कप दूध। बस 1 कप दूध से मिठाई बनके तैयार होगी। और बस दूध में बढ़िया सा उबाल आने लगे तो इस तरीके से एक बार अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा और इसे आपको कुछ मिनट ऐसे ही लगातार चलाते जाइएगा, दूध को बढ़िया सा पका लीजिएगा। और बस इसे मैंने 2 से 3 मिनट तक इसे लगातार चला के दूध को बढ़िया पका लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँ यहाँ पर चीनी और ये जो मैंने काजू का पाउडर तैयार किया इसे इसमें डाल देंगे और बस अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। और इसे भी आपको डालने के बाद अच्छे से पकाना है ताकि जो काजू का फ्लेवर वो बढ़िया इस दूध में आ जाए। तो देख सकते हैं ये बढ़िया सा मिक्स हो चुका, अच्छे से पक भी गया। अब इसमें ऐड करेंगे यहाँ पर 1/4 कप यहाँ पे मिल्क पाउडर। अगर स्पून से लेंगे तो 2 बड़ा चम्मच आपको मिल्क पाउडर लेना है और इसे डालने के बाद अच्छे से मिक्स कीजिए। जब भी मिल्क पाउडर इसमें डालिए गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिएगा, नहीं तो इसमें लम्स आ जाएंगे। यदि आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो आप मिठाई कैसे बनाएंगे, तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, यहाँ पर काजू की मात्रा बढ़ा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर 5 से 6 काजू लिया, तो आप यहाँ पर 10-12 काजू भी ले सकते हैं, उससे आपकी मिठाई बहुत ही टेस्टी बन जाएगी। और अच्छे से आपको मिल्क पाउडर डाल करके बढ़िया सा पकाना है। तो देख सकते हैं मिल्क पाउडर में जो आपको इसमें लम्प्स दिख रहे हैं तो वो बिल्कुल मिक्स हो चुके हैं। तो इसे बढ़िया सा पका लीजिए ताकि मिल्क पाउडर का फ्लेवर इसमें बढ़िया सा आ जाए या हल्का सा थिक भी हो जाए। आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना बढ़िया ये थिक हो चुका है। ये देखिए एकदम क्रीमी क्रीमी सा दूध दिख रहा है। तो ये बिल्कुल तैयार है। अब हम क्या करेंगे, इसमें आधा कप इसमें नारियल का बुरादा ऐड करेंगे, यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट। और बस इसे डालने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख रहे हैं कि मैंने जो इंग्रेडिएंट इस्तेमाल किए वो भी बिल्कुल कम कम चीज़ों में आप बहुत ही बेहतरीन, यानी कि मार्केट से कहीं ज़्यादा टेस्टी और महंगी मिलने वाली मिठाइयाँ आप उसे घर पर ही तैयार कर सकते हैं। और देखिए अच्छे से इसको डालने के बाद इसे बढ़िया सा आपको पकाना है जब तक ये थिक ना हो जाए।
और इसे अच्छे से लगातार चलाते जाएंगे और इसे अच्छे से गाढ़ा होने तक बढ़िया सा पकाएंगे। अभी आपको ये इसका जो टेक्सचर है बहुत ही ज़्यादा गीला गीला सा दिख रहा है, तो जैसे जैसे आप पकाते जाएंगे तो ये बिल्कुल गाढ़ा हो जाएगा और बिल्कुल डो फॉर्म में आ जाएगा। और आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके से हो चुका है थिक। तो अभी ये इसका जो टेक्सचर है अभी बहुत ही ज़्यादा चिपचिपा और थोड़ा सा गीला है, इसे और पकाएंगे। तो पहले मैं यहाँ पर थोड़ा सा इलायची का पाउडर, आधा चम्मच घी डाल रही हूँ। इससे क्या होगा, इसमें बहुत ही बढ़िया साइन आ जाएगी और हमारी जो बर्फ़ी है वो बहुत ही बढ़िया बनेगी। और बस इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, ये देखिए। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छे से इकट्ठा हो गया, बिल्कुल इस तरीके से डो फॉर्म में आ गया। यानी कि बस आप इससे ज़्यादा आपको गाढ़ा नहीं करना है, बिल्कुल इस तरीके से होना चाहिए। अब इसी स्टेज पे आप गैस को ऑफ कर दीजिएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो टेक्सचर है वो बिल्कुल kalakand मिठाई की जैसे ही है। तो चलिए इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। प्लेट पहले थोड़ा सा घी लगा लीजिएगा, इसके बाद इस मिक्सचर को इसमें डाल दीजिए। ये देखिए अभी मिक्सचर बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो इसे आपको तुरंत नहीं बनाना है। इसे एक प्लेट में निकाल लीजिए और इसे थोड़ा पंखे के नीचे रख दीजिए ठंडा होने के लिए। और ये देखिए मैंने इसे बढ़िया से ठंडा कर लिया है, तो ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुका है मिठाई बनाने के लिए। तो अब करना क्या फ्रेंड, पहले आप हाथों पे थोड़ा सा घी लगा लीजिएगा और इसके बाद इस डो को ऐसे इकट्ठा कर लीजिए। ये देखिए ऐसे, तो इसे घी लगा लेंगे तो आपके हाथों में चिपकेगा नहीं और बिल्कुल परफेक्ट आपकी मिठाइयाँ तैयार होंगी। ये देखिए तो इस तरीके से यहाँ पर हमने डो को ऐसे ले लिया है हाथों में और बस इसे ऐसे थोड़ा सा हाथों से मसलेंगे और इसे थोड़ा सा इसको स्मूथ करेंगे और ऐसे इस सिलेंडर जैसा हम इसे शेप देंगे। ये देखिए ऐसे। और बस एक पॉलीथीन लीजिए, उस पर थोड़ा सा घी लगा दीजिएगा और जो मिठाई का रोल हमने तैयार करके रखा है देखिए इस पर ऐसे रोल कर लीजिए तो एकदम परफेक्ट आपका ये रोल बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए तो अगर ऐसे रोल करने में चिपक रहा है तो रोल को ऐसे पॉलीथीन पर लपेट दीजिए और ऐसे रोल कर लीजिएगा तो बहुत ही परफेक्ट इसका शेप आ जाएगा। ये देखिए तो देखिए यहाँ पर हमने इसे रोल कर लिया है। अब इसे पॉलीथीन में ऐसे रैप कर लेंगे और इसको हम सेट होने के लिए रखेंगे क्योंकि ये तुरंत ये अच्छे से नहीं बन पाएगा। तो इसे सेट होने के लिए हम इसे क्या करेंगे, इसे फ्रिज में रखेंगे। तो पहले पॉलीथीन से इसे रैप कर लीजिएगा, ये देखिए। और इसके बाद हम इसे फ्रिज में कम से कम 1 घंटा के लिए ऐसे रख देंगे। अगर टाइम कम हो तो आप इसे फ्रीजर में 10 मिनट के लिए भी रख सकते हैं। तो चलिए अब मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए मैं आपको आधा घंटे बाद ही दिखा रही हूँ। देखिए आधे घंटे में ये बिल्कुल मिठाई अच्छे से सेट हो चुकी है। देखिए एकदम परफेक्ट। तो चलिए अब मैं इसे आपको कट करके भी दिखाती हूँ। इसका जो टेक्सचर है वो कितना ज़्यादा दानेदार फॉर्म में बिल्कुल kalakand मिठाई जैसी एकदम लचीली और सॉफ्ट मिठाई बनी हुई है और जो टेस्ट है वो बिल्कुल kalakand जैसा ही आने वाला है। तो देखिए फ्रेंड, kalakand जैसी टेस्टी महंगी मिठाई आप इसे घर पर ये देखिए सिंपल चीज़ों से हमारी बनके तैयार हो चुकी है और इंग्रेडिएंट आपने देखा कि बिल्कुल कम, और देखिए कितने परफेक्ट इसके पीसेस कट रहे हैं। ये देखिए तो यहाँ पर हमने इसके पीसेस ऐसे कट कर लिए और देखिए मैं आपको एक इसका लुक भी दिखाती हूँ कि कितना ज़्यादा परफेक्ट और बिल्कुल दानेदार फॉर्म में ये हमारी मिठाई बनके तैयार हो चुकी है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। और बस इस मिठाई को मैंने प्लेट में निकाल लिया और इसे गार्निशिंग करने के लिए मैं यहाँ पर बादाम का इस्तेमाल कर रही हूँ। बादाम को बिल्कुल पतला पतला कट कर लीजिएगा और इसे ऐसे गार्निशिंग कर लीजिए। अगर आपके पास ये यहाँ पर बादाम नहीं है तो आप पिस्ता से भी गार्निशिंग कर सकते हैं। जो चीज़ें आपके पास घर में अवेलेबल आप उन चीज़ों से इसे गार्निशिंग कर लीजिए। और बस ये लीजिए, ये हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस मिठाई, वो भी घर पर सिंपल चीज़ों से बन के तैयार हो गई और देखने में मिठाई कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही। तो एक बार इस मिठाई को मेरी तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आने वाली है। इसका जो टेक्सचर है मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, कितनी ज़्यादा लचीली, सॉफ्ट, बिल्कुल दानेदार फॉर्म में बनी ये मिठाई। अगर आपको मिठाई की रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।